हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का lecture स्टार्ट करते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे Total Internal Reflection. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमिना है समझने के लिए, क्यों हमें मिराज दिखता है। अगर डेजर्ट में जाते हो तो वहाँ पे मिराज फॉर्म होता है। कई बार धूप ज़्यादा होती है तो ऐसे केस में अगर आप हाईवे पे जा रहे हो तो आपको रास्ते पे कहीं आगे पानी नजर आता है और जैसे नज़दीक जाने की कोशिश करते हो तो लेयर बाय लेयर वो पानी गायब होता जाता है। मतलब आप कभी भी उसको अचीव नहीं कर सकते, आप कभी भी उस तक पहुँच नहीं पाओगे, है ना। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे आपको दिखाई देगा कि हाँ पानी जैसा कुछ पड़ा है, है ना, रास्ते के ऊपर, लेकिन धीरे धीरे वो गायब भी होता जाएगा, है ना। तो ऐसा क्यों होता है, वो किसकी वजह से होता है, उसका रीजन क्या है? तो उसका रीजन होता है Total Internal Reflection. ठीक है, अभी ये Total Internal Reflection क्या है, ये फिनोमिना समझने के लिए हम यहाँ पे रिफ्रैक्शन से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, रिफ्रैक्शन हमें पता है कि क्या होता है, लेकिन वही रिफ्रैक्शन के पॉइंट से ही हम यहाँ पे Total Internal Reflection के पास जाएँगे। देखो होता यह है कि when the light travels from an optically denser medium to a rarer medium at the interface, it is partly reflected back into the same medium and partly reflected to the second medium. This reflection is called the internal reflection. ठीक है, यहाँ पे होता क्या है कि भाई मान लो कि यहाँ से एक रे निकली है, ठीक है, ये जो मीडियम है ग्रे कलर वाला वो डेंसर मीडियम है और बाहर वाला रेयरर मीडियम। स्पेसिफिकली ये घटना वहाँ पे होगी, Total Internal Reflection वहाँ पे होगा जब कोई एक रे वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में एंटर कर रहा हो। ठीक है, तो ऐसे टाइम पे होगा क्या, हमें पता है कि जब भी वो डेंसर से रेयरर मीडियम में एंटर करता है तो ऐसे केस में वो नॉर्मल से अवे बेंड होने की कोशिश करता है ना, नॉर्मल टुवर्ड्स the normal नहीं, नॉर्मल से अवे बेंड होगा, है ना। तो उसका रिफ्रैक्शन एंगल जो भी बनेगा वो अवे टू the normal की साइड पे होगा, है ना। ये नॉर्मल से नॉर्मल को छोड़ता हुआ नजर आएगा, है ना। और जब भी रेयरर से डेंसर में जाता है तो टुवर्ड्स the normal bend होता है, है ना। तो यहाँ पे हो रहा है ऐसा ही कि भाई मान लो कि एक मेरे पास ए ओ वन ये एक रे है, वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में दाखिल हो रहा है, एंटर हो रहा है। तो जब भी वो एंटर होगा तो यहाँ पे होता क्या है कि कुछ पोर्शन उसका यहीं से रिफ्लेक्ट हो जाता है और कुछ portion partly it is refracted, तो कुछ पोर्शन इसको एंटर कर जाता है नए मीडियम में, रेयरर मीडियम में एंटर कर जाता है और आगे बढ़ जाता है। ठीक है, अभी होता यह है कि जैसे जैसे मैं ये इंसिडेंट एंगल इंक्रीज करता जाऊँ, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, अभी फिलहाल मैंने यहाँ पे इंसिडेंट एंगल जो रखा है वो आप देख सकते हो, आपको अगर दिख रहा है तो इतना ही एंगल है, ठीक है, इतना ही एंगल है। अगर मान लो कि मैं इसको धीरे धीरे इंक्रीज कर देता हूं, मतलब कि यहाँ से ही निकला हुआ एक रे लेता हूँ जिसके लिए ये एंगल अभी I dash मैंने आई से ज्यादा कर दिया, मतलब कि incident angle I dash is greater than I, अगर ऐसी सिचुएशन मैंने ले ली तो ऐसे केस में क्या होगा, तो आप यहाँ पे देखो तो ये रे निकला यहाँ से, निकला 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 निकला, आगे बढ़ा। अभी यहाँ पे वापस वही कहानी कि कुछ पोर्शन उसका partly it is reflected and partly it is refracted, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करोगे कि भाई compare to this O one B ray, जो रिफ्रैक्टेड रे है, यहाँ पे O2 वाला जो रे है, ये वाला रे है, वो कुछ ज्यादा एंगल बनाएगा, है ना। मतलब कि इसके कंपैरिजन में ये वाला रे कुछ ज्यादा एंगल पे यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुआ है, ऐसा हम मान सकते हैं। अवे टू दी यहाँ पे नॉर्मल आपको ज्यादा एंगल नजर आएगा, मतलब कि R dash is greater than R, ठीक है। एक और केस यहाँ पे लेते हैं, मान लो कि मैं और एंगल, इंसिडेंट एंगल को और इंक्रीज कर देता हूं, ठीक है। जैसे कि I dash है, I dash is greater than I है, मान लो कि मैं ये I dash से और ज्यादा एंगल यहाँ पे इंक्रीज कर देता हूं, मतलब कि रे को मैं यहां कहीं पे रिफ्लेक्ट करवाता हूं, ठीक है, यहां कहीं पे ये, ये वाले रे को कंसिडर करता हूं, तो यहाँ पे क्या होगा कि ये वाला रे जब भी यहाँ पे आएगा तो अब यहाँ पे ऐसा कुछ होगा कि ये एंगल ऐसी सिचुएशन बनाएगा कि भाई यहाँ से ये जो बाहर सरफेस के बाहर निकलने वाला रेयरर मीडियम में एंटर करने वाला रे है ना, वो आपको दिखेगा ही नहीं। मतलब कि वो रे है ना, वो ये नॉर्मल के साथ परपेंडिकुलर एंगल बना के पाई बाई टू का एंगल बना के सरफेस के साथ चलता हुआ नजर आएगा, है ना। तो ये, ये जो घटना होती है ना, मतलब कि यहाँ पे हम अगर देखेंगे as the angle of incident increases so does the angle of reflect, uh, refraction till for the ray AO3, यहां तक AO3 के लिए the angle of refraction is now pi by two. मतलब कि जैसे जैसे आप यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट इंक्रीज करते जाओगे, पहले ये कंसीडर किया, फिर ये, फिर आपने और इंक्रीज किया, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि जिस इंसिडेंट एंगल के लिए यहाँ पे आपको जो रिफ्रैक्टेड रे होगा उसका नॉर्मल के साथ यहाँ पे एंगल बनेगा पाई बाई टू का, ठीक है। तो ये जो कंडीशन बनती है ना, यहाँ पे हमें ऐसा लगेगा कि भाई ये जो रिफ्रैक्टेड रे है वो मतलब कि रेयरर मीडियम में एंटर हुआ ही नहीं है, मतलब कि जो सेपरेट करने वाली जो सरफेस है उसी के पैरेलल उसी सरफेस को फॉलो करता चलता नजर आएगा, है ना। तो भैया ये वाला जो एंगल होता है ना, ये वाले एंगल को बोला जाता है क्रिटिकल एंगल, मतलब कि ये आखिरी एंगल है, मतलब कि ये रिफ्रैक्शन के लिए, ठीक है, रिफ्रैक्शन होने के लिए ये आखिरी एंगल है, मतलब कि इसके बाद रिफ्रैक्शन नहीं होगा। मतलब कि जैसे ही मैं इससे और ज्यादा एंगल इंक्रीज कर देता हूं इंसिडेंट एंगल, तो अभी कहानी ये बनेगी कि वो जो रे है वो वहीं से वही पॉइंट से वापस रिफ्लेक्ट होके, टोटली रिफ्लेक्ट होके वापस वही मीडियम में लौट जाएगा, मतलब कि वो मीडियम को छोड़ के ये रेयरर मीडियम में एंटर ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सारा खेल यहाँ पे एंगल का होता है, सारा खेल यहाँ पे एंगल का है, ठीक है। आप देखो एंगल जैसे जैसे इंसिडेंट एंगल बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, तो एक टाइम ऐसा आया, पहले ये कहानी थी, फिर ये कहानी बनी, फिर ये कहानी हुई, है ना, और फिर ये कहानी बनी कि मतलब अगर मैं और यहाँ पे, यहाँ पे जो आप देखोगे तो नोटिस करोगे यहाँ पे जो क्रिटिकल एंगल बना है, ठीक है, तो ये इंसिडेंट एंगल जब भी क्रिटिकल एंगल के बराबर है तो ऐसे केस में ये जो रिफ्रैक्टेड रे होता है वो नॉर्मल के साथ पाई बाई टू एंगल बनाता है, मतलब कि ये आखिरी केस है रिफ्रैक्शन का, ठीक है। अभी इसके बाद रिफ्रैक्शन नहीं होगा, जैसे मैं ये आईसी से भी ज्यादा एंगल कर देता हूँ, इंसिडेंट एंगल को आईसी से भी ज्यादा इंक्रीज करता हूँ, तो now total ray is reflected back into this medium, मतलब कि जो आया है वो पूरा का पूरा रे यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा वही मीडियम के अंदर, ठीक है, वही मीडियम के अंदर वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसी को बोला जाता है Total Internal Reflection, ठीक है, सॉरी रिफ्लेक्शन, ठीक है, Total Internal Reflection. तो Total Internal Reflection हमें कब देखने को मिलता है? Whenever the incident angle is greater than critical angle, ठीक है। So the angle of incidence for which the refraction angle become pi by 2, that incidence angle is called the critical angle, ठीक है, मतलब कि जिस एंगल के लिए हमें यहाँ पे रिफ्रैक्टेड रे के द्वारा बनने वाला refraction angle pi by two नजर आता है वो हमारे लिए क्रिटिकल एंगल है, मतलब ये उसके बाद रिफ्रैक्शन की घटना नहीं दिखेगी, उसके बाद रिफ्लेक्शन हो जाएगा, है ना। तो मतलब कि यही मीडियम जो सरफेस जो यहाँ पे दोनों मीडियम को सेपरेट कर रही है, denser medium and rarer medium को सेपरेट कर रही है, वही सरफेस यहाँ पे एक मिरर जैसा काम करेगी। जैसे मिरर में रिफ्लेक्शन होता है ना, तो वैसे यहाँ पे भी आपको रिफ्रैक्शन की घटना नहीं नजर आएगी, आपको रिफ्लेक्शन नजर आएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, लेकिन वो वैलिड होगा किसके लिए? अगर angle, incident angle greater than critical angle हो तो ही ये वैलिड होगा, ठीक है। So the deviated ray obtained after the incident at critical angle is called the critical ray, मतलब कि क्रिटिकल एंगल पे इंसिडेंट हुए रे, आ, जो रिफ्लेक्टेड रे होता है इसको हम क्रिटिकल रे बोलेंगे, ठीक है। The angle of incidence is increase still further as for the example, यहाँ पे देखोगे तो ए ओ फोर, ये वाला जो रे है ए ओ फोर, ठीक है। So refraction is not possible and the incident ray is totally reflected and this is called the total internal reflection, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट समझा कि भाई अगर हम किसी डेंसर मीडियम में से रेयरर मीडियम में किसी रे को भेजते हैं तो ऐसे केस में अगर हम क्रिटिकल एंगल से ज्यादा एंगल पे वो रे को इंसिडेंट करवाते हैं, अगर इंसिडेंट एंगल क्रिटिकल एंगल से ज्यादा है तो डेफिनेटली वहाँ पे you will not get any kind of refraction, rather than you will get the reflection, जिसको हम बोलेंगे Total Reflection. मतलब कि सारा, मतलब टोटल जो भी रे होगा, जो इंसिडेंट हुआ है वो पूरा का पूरा रिफ्लेक्ट होके वहाँ से रिटर्न हो जाएगा उसी मीडियम के अंदर। मतलब कि ऐसा ही मान लो कि ये जो सरफेस जो सेपरेट करती है दोनों मीडियम को, वो मीडियम, वो जो सेपरेट, वो जो सरफेस है वो यहाँ पे मिरर का काम करेगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें Total Reflection मिलेगा, ठीक है।
तो क्रिटिकल एंगल वो एंगल होता है कि जिसके लिए रिफ्रैक्शन एंगल क्या बना हो, पाई बाई टू, ठीक है। आप, आप देखते जाओ कि कहानी यहाँ से स्टार्ट करोगे तो पहले ये इंसिडेंट एंगल पे हमने इंसिडेंट करवाया, फिर ये एंगल पे इंसिडेंट करवाया, तो आप देखते जाओ कि धीरे धीरे जैसे जैसे हम इंसिडेंट एंगल को इंक्रीज कर रहे हैं, ये वाले केस से ये वाले केस में आओ, वैसे वैसे ये रिफ्रैक्शन एंगल भी बढ़ता जा रहा है। एक केस ऐसा आएगा कि जिसमें यह रिफ्रैक्शन एंगल बढ़ते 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 90 हो गया, that angle is called the critical angle, ठीक है। और अगर हम फिर भी नहीं रुके और उससे ज्यादा एंगल पे अभी भी हम इंसिडेंट इंसिडेंट एंगल को इंक्रीज कर रहे हैं, फर्दर मोर हम इस इंसिडेंट एंगल को इंक्रीज कर रहे हैं, क्रिटिकल एंगल से भी ज्यादा एंगल पे हम उसको भेज रहे हैं, तो ऐसे केस में now refraction is not possible. अभी जो घटना बनेगी वो होगी Total Reflection, ठीक है। क्लियर हुआ ये Total Internal Reflection क्या होता है, ठीक है। तो इसको ना आप अच्छे से समझना चाहो तो इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो कि अगर हम यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगा देते हैं, कहाँ पे, ओ थ्री के पास, मतलब कि, आ, Total Internal Reflection जो भी हो रहा है, ठीक है, वो डेफिनेटली क्रिटिकल एंगल से अगर हमने इंसिडेंट एंगल को ज्यादा रखा है तो ही यहाँ पे Total Internal Reflection हमें नजर आएगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे क्रिटिकल एंगल के लिए यहाँ पे अगर मैं स्नेल्स लॉ लगाता हूँ फॉर रे ए ओ थ्री, अगर मैं यहाँ पे ओ थ्री पॉइंट के पास स्नेल्स लॉ लगाता हूँ तो स्नेल्स लॉ मुझे क्या मिलेगा, N one sine incident critical angle is equal to N two sine R, ठीक है। जहाँ पे ये जो एन वन है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये जो एन वन है वो हमारे लिए क्या है, डेंसर मीडियम का refractive index, and N two जो भी है वो रेरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। तो यहाँ से एन टू को ये साइड पे लेके जाओगे तो N one by N two is into sine I C is equals to sine R हो जाएगा। क्योंकि ये क्रिटिकल एंगल है तो वहाँ पे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होगा, 90 डिग्री, तो आर की वैल्यू 90 प्लेस करेंगे तो साइन 90 क्या हो जाएगा भाई, 1 हो जाएगा। इसको N one by N two को हम क्या लिख सकते हैं, एन वन टू लिख सकते हैं, है ना। तो N one two into sine I C is equals to sine ninety, sine ninety one हो गया, तो N one two into sine I C is equals to 1 हो गया। So N one two is equals to हम क्या लिखवाएँगे, 1 अपॉन साइन आई सी, ठीक है। यहाँ पे N one is equals to N place कर देते हैं, मतलब कि refractive index of denser medium, N two is equals to 1 place करते हैं। मान लो कि जो रेयरर मीडियम हमने यहाँ पे कंसिडर किया है वो एयर है, तो ऐसे केस में हम यहाँ पे वैल्यू प्लेस करें तो definitely what we are getting is N upon 1 into sine I C that is equals to 1, मतलब कि N is equals to 1 upon sine I C. तो यहाँ से ये रिलेशन से हमें क्या मिलेगा, ये जो रिलेशन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये रिलेशन से हमें पर्टिकुलर किसी वाटर है या क्राउन ग्लास है या डेंस फ्लिंट ग्लास है या डायमंड है, तो ऐसे जितने भी मटेरियल है जिसका आप यहाँ पे ये घटना को समझने के लिए एक्सपेरिमेंट के तौर पे ले सकते हो, तो उनके लिए ये क्रिटिकल एंगल क्या बनेगा ये आप यहाँ पे पता कर सकते हो, ठीक है। तो if you know the refractive index then definitely you will get the critical angle for this. जैसे कि अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, 1.33। तो यहाँ पे अगर मैं एन की जगह पे 1.33 प्लेस करता हूँ तो I will get the IC critical angle for water is 48.75 degree. अगर क्राउन ग्लास के लिए अगर बात करें तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.52, तो उसके लिए क्रिटिकल एंगल हमारे लिए बन जाएगा 41.14 डिग्री, ठीक है। उसी तरीके से डायमंड के लिए भी आप पता कर सकते हो, फ्लिंट ग्लास के लिए भी आप यहाँ पे पता कर सकते हो, ठीक है। तो ये रिलेशन से आप जिसका अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है तो डेफिनेटली आप उसके लिए क्रिटिकल एंगल क्या होगा वो आप यहाँ पे पता कर सकते हो। और अगर क्रिटिकल एंगल मिल जाता है तो definitely a Total Internal Reflection के लिए हमें इंसिडेंट एंगल कितना रखना चाहिए या फिर Total Internal Reflection नहीं होने देना तो उसके लिए हमें ये क्रिटिकल एंगल से कम एंगल रखना चाहिए, वो हम यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो अगर हम यहाँ पे एक्सपेरिमेंटली समझे तो मैं आपको एक चीज यहाँ पे बताऊँगा कि ये ऐसा एक्सपेरिमेंट है कि जो आप अपने घर पे भी कर सकते हो, कुछ भी नहीं है, ठीक है। एक, अ, ग्लास लेना है, उसमें पानी भरना है, उसमें अगर आपके पास लिक्विड सोप है तो उसको आप पोर कर सकते हो, अगर नहीं है तो फिर आप नमक भी डाल सकते हो और ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो experiment which represents the Total Internal Reflection, अगर घर में आपके पास लेजर है तो बहुत ही बढ़िया है, तो पानी भरो, उसमें नमक डाल दो और फिर लेजर लाइट लेके आप एंगल पे यहाँ से अगर आप यहाँ से यहाँ से अगर आप ये लेजर लाइट को इंपार्ट करोगे तो definitely you will get some internal Total Internal Reflection, ये घटना आपको वहाँ पे दिखेगी, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट में करना, करना क्या है, आपको एक कांच का ग्लास लेना है, उसमें पानी भर देना है, हो सके तो उसमें नमक डाल दो, और फिर आपको एक लेजर लेना है और लेजर से ये एक्सपेरिमेंट करना है, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंट आप घर पे भी कर सकते हो। क्या करना है, मान लो कि ये मेरा लेजर है और मैंने पहले यहाँ से नीचे से एक लेजर लाइट लगाई, ठीक है, ऐसे लेजर लाइट लगाई, तो आपको ना यहाँ पे पहले पार्शियल यहाँ पे आपको रिफ्लेक्शन दिखेगा, पार्शियल रिफ्लेक्शन दिखेगा एंड पार्शियल रिफ्रैक्शन दिखेगा, मतलब कि कुछ हिस्सा उसका ना इस तरीके से यहाँ से बेंड होके यहाँ पे नजर आता दिखेगा और कुछ हिस्सा मतलब कि एक, एक बीम यहाँ से भी निकलेगा और आपको ऊपर वॉल के ऊपर ऐसे दिखेगा, है ना, वॉल के ऊपर वो स्ट्राइक करता नजर आएगा। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको धीरे धीरे जैसे ये दिख रहा है तो धीरे धीरे ना अभी आपको ये एंगल जो भी है, अभी जिस एंगल पे आपने इसको इंसिडेंट करवाया है उससे ये एंगल धीरे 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 इंक्रीज करते जाना है, इंक्रीज करते जाना है, इंक्रीज करते जाना है, इंक्रीज करते जाना है। एक टाइम ऐसा आएगा, एक टाइम ऐसा आएगा जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है कि अब यहाँ पे जो इस तरीके से पार्शियली जो बाहर जा रहा था ना, वो अभी टोटली रिफ्लेक्ट होके आपको ना यहीं से वापस रिबाउंस होता, मतलब कि रिफ्लेक्ट होता नजर आएगा, मतलब कि बाहर कुछ भी नहीं आएगा, बाहर से कुछ भी यहाँ से रिफ्लेक्ट होता नजर नहीं आएगा, ठीक है। यही होता है Total Internal Reflection, ठीक है, यही होता है Total Internal Reflection. ये आप घर पे भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, यही एक्सपेरिमेंट आप टेस्ट ट्यूब में भी कर सकते हो। और टेस्ट ट्यूब में भी आप पानी भर के यहाँ पे इस तरीके से आप इंपार्ट कराओगे तो ये इंटरनली रिफ्लेक्ट होके आपको इस तरीके का इंटरनल, Total Internal Reflection दिखेगा, जैसे कि फाइबर के अंदर होता है, ठीक है। तो उसी तरीके का आपको यहाँ पे नजर आएगा। तो करना कुछ भी नहीं है, पानी का ग्लास भर दो पानी और लेजर लाइट ले लो और फिर इस तरीके से नीचे से आप ये बीम को इंपार्ट करो, ठीक है। Shine the beam from the below to the beaker such that it strikes at the upper water surface at the other end. It undergo, uh, undergoes a partial reflection which is seen as a spot on the table below and partial refraction which comes out in the air and it seems, uh, seen as a spot on the roof, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ से इस तरीके से किसी एक पर्टिकुलर एंगल पे इनिशियली ये एंगल कम रखना है, ठीक है, फिर धीरे धीरे आपको इसका एंगल चेंज करते जाना है, ठीक है। Now direct the laser beam from one side of the beaker such that it strikes the upper surface of the water more obliquely in as in shown in the figure B. Adjust the direction of the laser beam until you find the angle for which the refraction above the water surface is totally absent and the beam is totally reflected back to the water. This is the total internal reflection at its simplest, ठीक है। तो मतलब कि आपको यहाँ से फिर बीम को एडजस्ट करते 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 एंगल बढ़ाते जाना है। एक टाइम ऐसा आएगा कि ये जो रिफ्रैक्शन हो रहा है ना, ये जो हल्का सा भी रिफ्लेक्शन आपको दिख रहा है, वो धीरे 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 होके Total Internal Reflection में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंट आप घर पे भी कर सकते हो, क्लियर। चलिए next, mirage. Mirage formation in deserts in summer time. देखो ये भी अंडरस्टैंड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। कई बार हमारे साथ भी ऐसा होता है कि हम जब भी कार में जाते हैं, धूप का टाइम है, समर है और तेज धूप है, तो ऐसे केस में जब भी व्हीकल लेके जाते हैं हाईवे पे, तो कई बार होता है कि हमें रास्तों के ऊपर, आ, बीच में पानी पड़ा है ऐसा लगता है, लेकिन हम वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते। हम जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं तो वहाँ से लेयर बाय लेयर वो पानी गायब होता जाता है, ठीक है। और ये डेजर्ट में सबसे ज़्यादा दिखता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि डेजर्ट में ही दिखता है, हम हाईवे पे जाते हैं तो वहाँ पे भी दिख जाता है, कई बार हमारे सोसाइटी के रास्तों में भी दिख जाता है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है, what is the reason behind this mirage formation, ठीक है। तो वो भी समझते हैं, क्योंकि वो भी एक Total Internal Reflection की वजह से ही होता है। ये घटना जो घटती है वो Total Internal Reflection का नतीजा होती है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं मिराज फॉर्मेशन।
तो आइए समझते हैं मिराज फॉर्मेशन कि ये मिराज क्यों हमें दिखता है, स्पेशली जब समर टाइम होता है तब मिराज क्यों दिखता है, ठीक है। तो ये समझने के लिए आपको एक चीज़ यहाँ पे समझनी है कि हॉट समर डे जब भी होते हैं तब air near the ground becomes hotter than the air at the higher levels, ठीक है। मतलब कि ग्राउंड के पास की जो हवा होती है वो ज़्यादा गर्म होती है कंपेयर टू उससे हायर लेवल पे, ठीक है। और ये ऐसा होता है कि यहाँ की हवा बहुत ही गर्म है, उसके ऊपर की तो उससे कम गर्म है, उसके ऊपर की तो उससे कम, मतलब कि लेयर बाय लेयर आप देखते जाओगे तो ऊपर जैसे जाते जाते हैं वैसे वैसे यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे, आ, एयर मतलब धीरे धीरे हॉट से कूल की ओर आगे बढ़ती है ना। तो ग्राउंड लेवल पे बहुत ही हॉट है, उससे ऊपर उससे कम हॉट, उससे कम हॉट, उससे कम हॉट, लाइकवाइज this. तो हॉट से लेके कूल की ओर ये लेयर हम यहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अभी होता यह है कि यहाँ पे hotter air is less dense than compare to the, uh, cooler air, ठीक है। तो यहाँ पे हमें यह समझना है कि अगर यहाँ की एयर हॉट है और यहाँ की एयर कूल है तो आप देखते जाओ तो यहाँ पे देखोगे तो पता चलेगा कि जैसे हम ग्राउंड लेवल से ऊपर हाइट पे जाते हैं तो यहाँ पे एयर हॉट से कूल की ओर आगे बढ़ती है। हॉटर एयर जो भी होती है वो लेस डेंस होती है कंपेयर टू कूलर एयर, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे आ, अगर वो ऑप्टिकली लेंस, लेस डेंस होती है तो इसका मतलब ये होता है कि they are having the smaller refractive index. मतलब कि अगर मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात करूँ तो आपको क्या नजर आएगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर आप ऊपर से नीचे आओगे, ठीक है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे हॉट, हॉट एयर का कम है, उससे ऊपर जाओगे तो ज्यादा होगा, उससे ऊपर जाओगे तो ज्यादा होगा, उससे ऊपर जाओगे तो ज्यादा होगा। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी यहाँ से नीचे से ऊपर जाते हो तो बढ़ता जाता है, है ना। तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि refractive index for this hotter air is small compare to the cooler air. मतलब कि हम ऐसा बोल सकते हैं कि ऊपर से आप अगर नीचे आते हो तो यहाँ पे ऊपर डेंसर मीडियम है, उसे नीचे आओगे तो और रेरर होता गया, और रेरर होता गया, और रेरर होता गया, और एकदम नीचे आओगे तो वहाँ पे एकदम रेरर मीडियम आपको नजर आएगा, है ना। तो इस तरीके से आप ऑप्टिकल डेंसिटी को यहाँ पे समझ सकते हो लेयर बाय लेयर, ठीक है। ये लेयर बाय लेयर आप यहाँ पे समझ सकते हो कि जैसे जैसे आप ऊपर से नीचे आओगे तो ऐसे केस में हवा जो भी है यहाँ पे कुल है वो धीरे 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 गम, गर्म होती नजर आएगी, गर्म होती नजर और ग्राउंड लेवल पे आपको एकदम गर्म नजर आएगी, ठीक है। तो वैसे वैसे यहाँ पे भी डेंसिटी अगर हम देखें, ऑप्टिकल डेंसिटी देखें तो आपको यहाँ पे डेंसर मीडियम होगा, फिर उसके नीचे के लेयर को देखोगे तो वो उससे कम डेंस होगा, फिर उसके नीचे देखोगे तो उससे कम डेंस होगा। लाइकवाइज this आपको यहाँ पे रेरर मीडियम दिखेगा, है ना। तो आप ध्यान से अगर देखोगे तो इस तरीके से, इस तरीके से एयर का एक लेयर बाय लेयर आपको यहाँ पे नजर आएगा, है ना, कि हर एक लेयर में आपको यहाँ पे अगर मैं इसको पूरा डिवाइड कर देता हूँ और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँ तो मैं एक काम करता हूँ, इसको लेयर बाय लेयर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो मान लो कि ये पहला लेयर है, सो this is the, यहाँ पे, यहाँ पे नहीं दिखाते हैं, यहाँ कहीं पे दिखाते हैं। मान लो कि ये पहला लेयर है, फिर इसके नीचे दूसरा लेयर है, फिर इसके नीचे ये तीसरा लेयर है, फिर इसके नीचे ये चौथा लेयर है, फिर इसके नीचे ये पांचवा लेयर है, ठीक है। तो इस तरीके से मान लो कि लेयर बाय लेयर, मतलब सारे लेयर बने हुए हैं और डेंसिटी देखोगे तो ऊपर से नीचे जाओगे तो ये ग्राउंड है, ठीक है। यहाँ की डेंसिटी सबसे कम होगी क्योंकि वहां पे एयर जो भी है वो हॉट है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे हॉट एयर होगी और यहाँ पे सबसे कूल एयर होगी, ठीक है। तो हॉट से कूल इस तरीके के लेयर बन जाएंगे, अपने आप बन जाएंगे, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। अभी सोचो जरा कि सन में से एक लाइट आई, इसके ऊपर एक रे गिरा और यहां से रिफ्लेक्ट हुआ, ठीक है। मतलब कि ये जो ऑब्जेक्ट आपको दिख रहा है, ऑब्जेक्ट की एक लाइट यहां से निकली, ठीक है। तो मान लो कि ये ऑब्जेक्ट में से एक लाइट निकलती है, मान लो कि यही लाइट को मैं यहाँ पे कंसिडर करता हूं, तो मैं लाइट को निकालता हूं, ध्यान से देखिएगा और कैसे वो कुछ हो रहा है वो ध्यान से देखिएगा। तो ये लाइट आई, ठीक है, ये डेंसर मीडियम में से आई और हमें पता है कि अगर मैं यहाँ पे नॉर्मल को ड्रॉ कर देता हूं तो this is the normal, ठीक है, तो ये नॉर्मल हो जाएगा। डेंसर मीडियम में से रेरर मीडियम में एंटर कर, कर रही है, दाखिल कर रही है, तो डेफिनेटली उसको थोड़ा सा एंगल बताते हैं। तो मान लो कि यहाँ से ये जो पेड़ है उसके ऊपर से ये लाइट आई, फिलहाल ऊपर कूल मीडियम है, कूल एयर है, तो वो डेंसर है कंपेयर टू नीचे वाला जो लेयर है, ठीक है। तो this is more denser than this, ठीक है। तो डेंसर में से रेयरर में जा रही है तो डेफिनेटली उसका जो एंगल बनेगा, ये इंसिडेंट एंगल हुआ, यहाँ पे इंसिडेंट एंगल हुआ, और इसका जो Reflection एंगल होगा, ठीक है, रिफ्रैक्शन एंगल, वो हमें पता है कि डेंसर से रेयरर में जाती है तो वो, अ, नॉर्मल से अवे भागती है, है ना। तो ये नॉर्मल से अवे भागी, मान लो कि यहाँ पे भागी, ठीक है। अभी यहां से क्या होगा, यहां से वापिस आप देखोगे तो इसका इंसिडेंट एंगल जो भी है वो कंपेयर टू this one, ये केस से ये इंसिडेंट एंगल इंक्रीज हो गया है ना। तो अगेन वापिस जिस मीडियम में अभी फिलहाल वो ट्रैवल की, ठीक है, ये वाला जो मीडियम है, ये वाला जो मीडियम है वो डेंसर है कंपेयर टू ये मीडियम, ठीक है। तो अभी क्या होगा कि वापिस अभी यहां पे यही कहानी बनी कि बाई अवे टू the normal भागेगी, डेंसर में से रे-, आ, रेयरर में आई। लेकिन यहाँ पे कहानी ये बन गई कि भाई ये एंगल ऐसा बन गया, ये एंगल ऐसा बन गया कि मान लो कि क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो गया, तो अभी कहानी ये बनेगी कि यहाँ से Total Internal Reflection हो जाएगा और बात ये बनेगी कि भाई सीधी सी घटना ये बनी कि भाई सीधा मेरी ये आईज है उसमें ये चली गई, ठीक है। तो आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई मुझे यहाँ पे ऐसा लगेगा कि मेरे पास जो रोशनी आ रही है ना वो कहाँ से आ रही है, मेरे पास जो रोशनी आ रही है वो यहाँ से आ रही है। आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मेरे पास जो रोशनी आई वो यहाँ से आई, ठीक है। तो ये कहीं इसी का नतीजा है कि ये जो लाइट मेरे आँखों में आई वो यहाँ कहीं से आई, मतलब कि मुझे ऑब्जेक्ट कहाँ नजर आ रहा है, ऑब्जेक्ट मुझे नीचे नजर आ रहा है। टू बी स्पेसिफिक ये कुछ दो लाइन ज्यादा ही हो गई थी तो इसको मैं हटा देता हूँ, ये कुछ दो लाइन ज्यादा है तो इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। तो ये दो लेयर को मैं हटा देता हूँ, तो जितना काम का है उतना लेयर हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो ऐसी घटना यहाँ पे होगी, ऐसी घटना आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आपको ऐसा ही महसूस होगा कि भाई ऑब्जेक्ट यहाँ पे पड़ा है और उसी में से ये लाइट निकली और निकल के सीधी मेरी आँखों में आई, ठीक है। तो मुझे ऑब्जेक्ट जो यहाँ पे, ऑब्जेक्ट एक्चुअल में कहाँ है, यहाँ पे, लेकिन मुझे दिख कहाँ रहा है, यहाँ पे, है ना। तो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे लेकिन दिखेगा यहाँ पे, यही घटना होती है, यही होता है यहाँ पे, ठीक है। तो इसी की वजह से हमें ना ऑब्जेक्ट नीचे नजर आता है और हमें ऐसा लगता है कि भाई जैसे कि वो जो पानी जैसा दिखता है ना, वो एक्चुअल में जो हमारे स्काई है, स्काई का एक पूरा रिफ्लेक्शन हमें यहाँ पे नीचे नजर आ जाता है ना, मतलब कि वो पूरी ना स्काई की जो पूरी इमेज है वो यहाँ पे नीचे बन जाती है और इसीलिए हमें वहाँ पे पानी जैसा नजर आता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट पड़ा है तो उसका ऑब्जेक्ट भी हमें यहाँ पे ऐसे नजर आता है। तो ये this is just because of the total internal refraction, sorry reflection, ठीक है। क्यों ऐसा होता है कि भाई ये ऑब्जेक्ट है, रोशनी तो यहीं से निकलती है, नहीं से निकल के आगे बढ़ती है, लेकिन क्या होती है, बेंड होते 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 एक टाइम ऐसा कि वहाँ से Total Internal Reflection हो गया और सीधी हमारी आँखों में आ गई, ठीक है। तो हमें ऐसा नजर आता है कि भाई वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे है लेकिन होता यहाँ पे है, लेकिन उसका पूरा इमेज यहाँ पे नीचे बन जाता है और हमें ऐसा ही महसूस होता है कि भाई ऑब्जेक्ट नीचे है, है ना। और इसीलिए हमें वहाँ पे पानी जैसा नजर आता है, क्योंकि पानी जैसा जो नजर आता है वो आसमान की एक इमेज बनी होती है, है ना। तो आसमान की एक पूरी इमेज बनती है, इसीलिए हमें वहाँ पे पानी जैसा नजर आता है। हमें ऐसा लगता है कि पूरा आसमान मतलब नीचे आ गया है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो this is just because of this. और वो ज्यादातर हमें समर टाइम में ज्यादा दिखता है क्योंकि वहाँ पे लेयर बाय लेयर आप देखोगे तो एयर जो ग्राउंड लेवल पे होती है वो हॉट होती है और उसकी जो डेंसिटी होती है वो बहुत ही ऑप्टिकली अगर देखने जाए तो उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी बहुत ही कम होती है, मतलब कि उसका आ, उसको हम रेरर मीडियम मान सकते हो। जैसे जैसे आप ग्राउंड से ऊपर जाते जाते हो वैसे वैसे ये एयर जो भी है वो कूल होती जाती है, मतलब कि वो ज्यादा डेंस होती जाती है ना। तो ऐसे केस में जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट की, स्पेसिफिकली आसमान की जो भी वहाँ से जो रेज आती है, ठीक है, आसमान को आ, की जो रेज वहाँ से रिफ्लेक्ट होके आती है, तो वो सारी रेज जो भी होती है वो डेंसर से रेरर मीडियम में एंटर करती रहती है, ऐसे लेयर बन जाते हैं, तो डेंसर से एरर रेरर मीडियम में जाती है जाती है जाती है, और एक टाइम ऐसा है कि वो एंगल इतना ज्यादा इंक्रीज हो गया, क्रिटिकल एंगल से भी ज्यादा हो गया, तो वहीं से वो वापस पूरे रे यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएँगे, ठीक है। और रिफ्लेक्ट होने के कारण सीधे हमारी आँखों में आएँगे तो हमें ऐसा लगेगा कि भाई ऑब्जेक्ट यहाँ कहीं पे है, है ना, वो यहाँ से कहीं से ये लाइट आ रही है जो हमारी आँखों में आ रही है, मतलब कि ऑब्जेक्ट की पूरी इमेज हमें नीचे जमीन पे नजर आएगी, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे वो लेयर बाय लेयर गायब भी होती जाएगी, ठीक है। यही होता है मिराज, ठीक है। तो इस तरीके से मिराज फॉर्म होता है, ठीक, क्लियर हुआ यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे समझना है कि आपको यहाँ पे लेयर बाय लेयर इसको डिवाइड कर देना और यहाँ से जो आ रही है इमेज की जो रे निकल रहा है उसको आप यहाँ पे रिफ्लेक्ट करवाते जाओ तो अपने आप आपको समझ में आ जाएगी क्यों यहाँ से बेंड होके हमारी आँखों में आ गई, ठीक है, Total Internal Reflection की वजह से, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर आगे बढ़ते हैं। तो क्या ये घटना सिर्फ हमें मिराज में ही दिखती है? नहीं, मिराज एक ऐसी घटना है जिसके पीछे का रहस्य, जिसके पीछे का साइंस है Total Internal Reflection. ऐसा ही Total Internal Reflection हमें प्रिज्म में भी देखने को मिलता है। स्पेसिफिकली अगर बोले तो right angle prism, right angle prism में भी हमें यहाँ पे Total Internal Reflection की घटना देखने को मिलती है। तो स्पेसिफिकली ऐसे प्रिज्म जो डिजाइन हुए हैं लाइट को 90 डिग्री पे बेंड करने के लिए या फिर 180 डिग्री पे बेंड करने के लिए, ऐसे प्रिज्म में भी ये जो बेंडिंग की प्रोसेस होती है, लाइट को 90 डिग्री पे बेंड करना या 180 डिग्री पे बेंड करना, वो भी नतीजा होता है Total Internal Reflection का, ठीक है। जैसे कि मान लो कि मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट ए बी रखा है, तो यहाँ से एक रे, यहाँ से एक रे, यहाँ से, दोनों को कंसिडर करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ से रे, ये रे यहाँ पे इंपार्ट हुआ और यहाँ से बेंड हो गया 90 डिग्री पे। उसी तरीके से यहाँ से निकला हुआ रे यहाँ से टकराया और यहाँ से बेंड हो गया 90 डिग्री पे। तो आप यहाँ पे नोटिस करना, यहाँ पे जो भी हो रहा है उसमें आपको यहाँ पे ए डैश मिला और यहाँ पे बी डैश मिला, मतलब कि आपको यहाँ पे इमेज ना इन्वर्टेड दिख रही है। आप देखोगे तो ध्यान से तो आपको समझ में आ जाएगा इमेज इन्वर्टेड मिल रही है, है ना। उसी तरीके से अगर यही प्रिज्म को इस तरीके से लगा दिया जाए, जैसे कि यहाँ पे, तो यहाँ से देखोगे तो यहाँ से एक रे ये निकला बी में से, एक ए में से निकला, टकराया, फिर 90 डिग्री पे आया, टकराया, फिर 90 डिग्री पे बेंड हुआ और यहाँ पे चला आया। उसी तरीके से बी यहाँ से टकराया, 90 डिग्री पे बेंड हुआ, वापस टकराया, 90 डिग्री पे बेंड हुआ। तो आप देखोगे तो यहाँ पे 180 डिग्री का टोटल बेंडिंग आपको दिखेगा, 190 डिग्री एंड अनदर 90 डिग्री, तो टोटल 180 डिग्री का बेंडिंग दिखेगा। तो यहाँ पे भी आपको यही नजर आएगा कि आपको इमेज इन्वर्टेड दिखेगी, है ना, इन्वर्टेड दिखेगी। उसी तरीके से यहाँ पे भी देखोगे तो इस तरीके के अंदर भी आपको यही महसूस होगा कि यहाँ पे Total Internal Reflection की घटना हो रही है और यहाँ पे हमें इमेज इन्वर्टेड दिख रही है, है ना। तो ऐसे प्रिज्म जो भी होते हैं, these prisms are also used to invert the images without changing their size. आप एक चीज नोटिस करो, यहाँ पे कहीं पे भी उसकी साइज चेंज नहीं हो रही, मतलब कि वो मैग्नीफाई नहीं हो रही है, सिर्फ उल्टी हो रही है ना, इमेज इन्वर्ट हो रही है, बाकी उसकी साइज में there is no any change, ठीक है। तो ऐसे जो भी प्रिज्म होते हैं जो 90 डिग्री पे बेंड करवाने के लिए, लाइट को 90 डिग्री पे बेंड करवाने के लिए या फिर 180 डिग्री पे बेंड करवाने के लिए यूज होते हैं, तो उसमें भी ये Total Internal Reflection की घटना यहाँ पे होती है, ठीक है। चलिए next point, principal construction and working optical, working of optical fibre, ठीक है। यहाँ पे, अ, थोड़ा सा चेंज करते हैं टाइटल को। Okay, so now it is correct, principal construction and working of optical fibre. देखो ऑप्टिकल फाइबर तो नाम सुना होगा आप लोगों ने। ऑप्टिकल फाइबर स्पेसिफिकली अगर आपने देखा होगा तो फाइबर आपने कहाँ पे देखा होगा, अगर आपने नोटिस किया है तो आपके घर में अगर 50 एमबीपीएस से ज्यादा स्पीड वाले प्लान अगर इंटरनेट के आपने लिए हैं तो आपके घर में एक ऑप्टिकल फाइबर जरूर उन्होंने खींचा होगा, जो आपका इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो, वो ठीक है। अगर वो आपको 40 एमबीपीएस का, 30 एमबीपीएस का या फिर 10 एमबीपीएस से ज्यादा प्लान लिए हैं तो ऐसे केस में डेफिनेटली उसने आपके घर में एक ऑप्टिकल फाइबर एक कनेक्ट किया होगा और उसको फाइबर को कनेक्ट करने के लिए आपने वहाँ पे देखा होगा तो एक व्हाइट कलर की एक छोटी सी एक डब्बी भी उसने लगाई होगी जिसको स्प्लिटर बोला जाता है, ऑप्टिकल स्प्लिटर, जहाँ से वो जो ऑप्टिकली जो लाइट आती है, जो लाइट सिग्नल आते हैं उस वो कन्वर्ट होते हैं इलेक्ट्रिकल में और वही इलेक्ट्रिकल सिग्नल फिर यहाँ पे आपके पास जो ट्विस्टेड पेयर केबल होता है जो R J forty five pin के द्वारा आपके राउटर में लगता है, ठीक है, तो वो वायर के द्वारा, क्योंकि वो इलेक्ट्रिकल भाषा समझते हैं और जो ऑप्टिकल फाइबर होती है वो लाइट की भाषा समझते हैं, तो लाइट सिग्नल को ऑप्टिकल सिग्नल को यहाँ पे इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट करने की जरूरत होती है। तो उसके लिए यहाँ पे स्प्लिटर यूज होता है कि जो इसको कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो होता यह है कि भाई ऑप्टिकल फाइबर ज्यादातर ना इंटरनेट के लिए यहाँ पे यूज होते हैं। हमारे घर में अगर देखें तो ज्यादातर हम इंटरनल इंटरनेट यूज के लिए ऑप्टिकल फाइबर को इस्तेमाल करते हैं। मतलब कि ऐसा माना जाता है, ऐसा माना नहीं जाता है, वैसा है कि जितना मतलब बैंडविड्थ हमें ऑप्टिकल फाइबर के द्वारा मिलती है ना, उतनी बैंडविड्थ हमें और कोई नहीं दे सकता है। जैसे कि ट्विस्टेड पेयर केबल है या फिर कोएक्सियल केबल है। पहले एक ज़माना था जब यहाँ पे जीटीपीएल और बीएसएनएल आए थे तो वो मॉडेम लगाते थे, तब वो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करते थे, तब मॉडेम लगा के देते थे, क्योंकि तब केबल लाइन में कोएक्सियल केबल पे इंटरनेट चलाते थे, ठीक है। लेकिन अभी ऐसा ज़माना बदल चुका है। अभी ज़्यादातर ना आपके घर में अगर देखोगे तो सभी के घर में अभी जियो के आने की वजह से तो ऑप्टिकल फाइबर आ ही चुका है। सभी के घर में ग्रेटर देन 50 एमबीपीएस के प्लान अभी लग चुके हैं और बहुत कम ऐसे होंगे कि जो अभी भी तीन एमबीपीएस वाले प्लान, वो वायरलेस राउटर वाले प्लान लेते हैं। लेकिन ज़्यादातर केस में अभी सभी कंपनीज ने हर एक सिटी में, हर एक एरिया में अपनी ऑप्टिकल फाइबर सर्विस चालू कर दी है। तो यहाँ पे एक चीज़ हमें ध्यान में रखनी है कि ऑप्टिकल फाइबर की वजह से आज हम इतनी ज़्यादा स्पीड आज हम यूज़ कर पा रहे हैं, thanks to this optical fibre. और इतना ही नहीं है कि जहां जहां पे हमें हाई डेटा रेट की या हाई स्पीड इंटरनेट की जरूरत पड़ती है ना, वहां वहां पे आपने देखा होगा या फिर नहीं देखा है तो एक बार नोटिस करना, या फिर कोई अगर है कि जो आपके पहचान में है जो यहाँ पे इंटरनेट कंपनी में काम करता है तो आप उसको पूछना, तो वो आपको बताएगा कि वहां पे ऑप्टिकल फाइबर यूज होते हैं। स्पेसिफिकली ऐसे कंपनीज होती है कि जो लीज लाइन परचेज करती है, या फिर ऐसे बैंकिंग सर्वर्स होते हैं कि उनके द्वारा लोकल एरिया नेटवर्क बनाया जाता है स्पेसिफिकली, क्योंकि यहाँ पे उनकी जितनी भी बैंक्स है हमारे एरिया में या हमारी सिटी के अंदर अलग-अलग एरियाज में, तो उनको एक सर्वर से कनेक्ट किया जाता है। तो ऐसे केस में वो एक स्पेसिफिक डेडिकेटेड लिंक यूज करते हैं जिसको भी ऑप्टिकल फाइबर के द्वारा कनेक्ट किया जाता है, क्योंकि जितनी स्पीड ऑप्टिकल फाइबर में हमें मिलती है उतनी कहीं और नहीं मिलती है। इसके पीछे की वजह बहुत सारी है। एक तो ऑप्टिकल फाइबर में सिग्नल ऑप्टिकली ट्रांसमिट होता है, Total Internal Reflection की वजह से ट्रांसमिट होता है, तो लॉस बहुत ही कम है, बहुत कम है। मतलब कि कम एनर्जी का यूज करके हम वहां पे आ, उसको एक एंड से दूसरे एंड तक ले जा सकते हैं। इतना ही नहीं, आप ऐसा समझ लो कि एक कंट्री से दूसरी कंट्री में अगर मुझे सिग्नल सेंड करना है तो हमारे पास दो ऐसी लिंक है, एक है सैटेलाइट लिंक एंड दूसरी है अंडर वाटर सी केबल जो समंदर के अंदर डाले गए हैं। स्पेसिफिकली हमारे लिए इंडिया में अगर हम अगर इंटरनेट लाते हैं तो दो जगह से इंटरनेट आता है, एक अंडर वाटर सी केबल के द्वारा एंड दूसरा है सैटेलाइट कम्युनिकेशन के द्वारा, ठीक है। लेकिन 90% कम्युनिकेशन ये अंडर वाटर सी केबल के द्वारा होता है और वो जो सी केबल जो भी है वो भी ऑप्टिकल फाइबर होता है।
ऑप्टिकल फाइबर में ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये होता है कि सिग्नल का मिक्सिंग जो भी होता है ना वो बहुत ही इजी होता है। मतलब कि आप चाहो उतने सिग्नल को यहाँ पे मिक्स कर सकते हो, आपको करना कुछ भी नहीं होता है, बस उसकी वेवलेंथ चेंज कर देनी होती है। ऑप्टिकली लाइट को अगर मुझे डिफरेंशिएट करना है, सिग्नल को डिफरेंशिएट करना है, तो यहाँ पे सिर्फ वेवलेंथ का सहारा लेना है। मैं चाहूँ उतनी छोटी साइज में, आप देखना आपके घर में अगर ऑप्टिकल फाइबर लगा है तो डेफिनेटली उसके साइज को कंपेयर करना, आपके राउटर में जो केबल लगा है उससे ये वाली साइज को कंपेयर करना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कितना छोटा केबल होता है। इतना छोटा केबल, इतना पतला केबल, और फिर भी हंड्रेड एमबीपीएस का प्लान, मतलब कि हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड आपको देता है। डेफिनेटली यहाँ पे मतलब इतनी छोटी साइज में इतनी स्पीड देना ये कोई मजाक की बात नहीं होती है, लेकिन फिर भी ये पॉसिबल होता है ऑप्टिकल फाइबर की वजह से। हमारी कोएक्सियल केबल जो भी होती है उसकी भी एक लिमिटेशन है। हमारे जो ट्विस्टेड पेयर केबल जो आपके राउटर में लगते हैं, है ना, जो स्लाइसर जो भी है वहां से जो राउटर में लगेगा, तो वो जो केबल होता है उसकी भी साइज आप देखना तो उसमें भी एट पेयर आते हैं, फोर पेयर, पेयर मतलब कि जोड़, ठीक है, तो eight pair twisted pair cable, four pair twisted pair cable, तो वो सारे जो केबल, या फिर आपके कंप्यूटर राउटर में से आपके कंप्यूटर पीसी जो भी होता है उसके पीछे जो R J forty five pin होती है जो ब्लिंक करती रहती है ना जब भी लगाते हैं इंटरनेट की कनेक्टिविटी दिखाने के लिए, तो वो जो होती है वो भी को सॉरी ट्विस्टेड पेयर केबल होते हैं, ठीक है, तो वो उनकी भी एक लिमिटेशन होती है, वो ज्यादा से ज्यादा हमें टेन एमबीपीएस तक की स्पीड दे सकते हैं, ठीक है, लेकिन अगर हमें हंड्रेड एमबीपीएस तक जाना है, ज्यादा से ज्यादा टेन एमबीपीएस मतलब कि डाउनलोडिंग टेन एमबीपीएस, तो वैसे आप देखोगे तो डाउनलोडिंग स्पीड जो भी होती है वो किसी भी स्पीड डिवाइड बाय टेन होती है, ठीक है, तो हमें टेन एमबीपीएस तक की दे सकती है। तो यहाँ पे होता यह है कि इसका मतलब ये होता है कि अगर मेरे पास टेन एमबीपीएस की डाउनलोडिंग स्पीड है तो डेफिनेटली कॉपी पेस्ट करने के लिए मैं टेन एमबीपीएस यूज करता हूं, तो डेफिनेटली मल्टीप्लाई बाय टेन करोगे तो हंड्रेड एमबीपीएस की बैंडविड्थ वो दे सकता है, ठीक है, वो ट्विस्टेड पेयर केबल। लेकिन सोचो कि जरा वो हंड्रेड एमबीपीएस के सामने अगर मुझे कोई एक ऐसा केबल मिल जाए कि जो मुझे जीबीपीएस में अगर स्पीड दे दे, बैंडविड्थ प्रोवाइड करते, तो उससे बढ़िया क्या होगा। तो भाई ये पॉसिबल होता है ऑप्टिकल फाइबर के द्वारा। इसीलिए इंटरनेट सर्विस में सर्वर के कनेक्शन के टाइम पे वहां पे ऑप्टिकल फाइबर ही यूज होते हैं, ठीक है। तो इसका एक बहुत बड़ा एक एक बहुत बड़ा यूज होता है। तो एक जगह यहाँ पे ये है कि इंटरनेट सर्विस जहां पे आपने ऑप्टिकल फाइबर देखा होगा, ठीक है, अगर आपके घर में है तो आप देख सकते हो पतला सा तार होगा। अगर राउटर के साथ साथ एक छोटा सा बॉक्स भी लगाया है तो डेफिनेटली वो जो भी है, क्योंकि राउटर ज्यादातर कंपनीज अभी राउटर फ्री में देती है, ठीक है, तो इंटरनेट सर्विस लेते हो तो डेफिनेटली वो राउटर फ्री में देगी, इतने सस्ते अभी हो चुके हैं, ठीक है। तो राउटर फ्री में देती है, लेकिन राउटर के साथ साथ अगर इन्होंने एक छोटा सा एक वाइट कलर का बॉक्स भी साथ में लगाया है और वहाँ से केबल चेंज हो रहा है, जो अंदर जाने वाला केबल है वो पतला है और बाहर आने वाला केबल अगर एट पैर ट्विस्टेड पैर नहीं समझ में आता तो ऐसा सोचो कि अंदर जाने वाला छोटा केबल और बाहर आने वाला मोटा केबल है, तो डेफिनेटली वो आपके घर में ऑप्टिकल फाइबर है, ठीक है। अगर वहाँ पे नहीं देखा है तो क्या आपने ऐसा एक नाइट लैम्प देखा है? एक बहुत ही अजीब प्रकार का जब आया था तब बहुत ही फेमस हुआ था, मतलब कि एक ऐसा गोल नाइट लैम्प होता है और इसमें से ना ऐसे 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 छोटे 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 बाल जैसे ऐसे छोटे छोटे रेसे निकाले जाते हैं और जैसे ही नीचे से लाइट भेजी जाती है तो यहाँ पे इनके टॉप पे यहाँ पे हमें एक छोटा सा डॉट मिलता है कलर का, है ना। तो अगर आपने ऐसा नाइट लैम्प देखा है तो ये भी ऑप्टिकल फाइबर है, ये भी ऑप्टिकल फाइबर है, है ना। तो ऐसे नाइट लैम्प अगर आपने देखे हैं कि ऐसे छोटे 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 रेसे टाइप बाहर निकाले जाते हैं और नीचे से लाइट जला दी जाती है, तो यहाँ से लाइट ना आपको पूरे मतलब ये नाइट लैंप में नहीं दिखेगी, लेकिन आपको इसकी टोच के ऊपर ऐसे टॉप पे जहाँ पे ये रेशे है वहाँ पे आपको इसके टॉप पे एक छोटा सा डॉट दिखेगा लाइट का। तो ये जो रेशे आपको दिख रहे हैं ना वो भी ऑप्टिकल फाइबर ही होते हैं। ऐसे लैम्प तब जब आए थे मार्केट में तब बहुत फेमस हुए थे। फिर धीरे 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 पचास रुपये में ना ऐसे मेले में भी मिलने लगे थे, छोटे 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 ऐसे छोटे छोटे रेशे निकलते हैं ना। अगर किसी के घर में है तो आप देखना, तो वो भी ऑप्टिकल फाइबर ही होते हैं। कितने पतले होते हैं वो, और वो भी ऑप्टिकल फाइबर होते हैं। उसमें आपको ना एक बीम ही दिखेगा, मतलब कि एक छोटा सा डॉट दिखेगा। वो उनकी खूबी यही रहती थी कि भाई वहाँ पे आपको जो लाइट के तौर पे मिलता था ना तो बहुत ही मतलब अच्छ-, एक, एकदम अजीब सा मतलब एक आपको एक, आ, एक इफेक्ट मिलती थी, बहुत ही जबरदस्त इफेक्ट मिलती थी उसकी वजह से कि जो ऐसे डॉट आपको नजर आते थे हर एक कलर के, कलर चेंज होता था तो यहाँ पे डॉट का कलर भी चेंज होता था, मतलब कि पूरे रेसों के अंदर कुछ नहीं दिखता था, बस यहाँ पे डॉट नजर आता था और डॉट ना हमें कुछ एक अलग ही जोन में लेके जाते थे, तो ये बहुत ही कमाल के होते थे वो नाइट लैम्प, ठीक है। तो वो भी ऑप्टिकल फाइबर है, वो भी ऑप्टिकल फाइबर होते हैं, ठीक है। तो क्यों वो रेसों के अंदर से जब भी जो लाइट आती है वो हमें नहीं दिखती है, सिर्फ हमें उसकी टोच के ऊपर एक, एक छोटी सा एक, एक डॉट जैसा दिखता है, उसके पीछे का रीजन होता है उसके अंदर का Total Internal Reflection, ठीक है। तो अभी कहानी धीरे धीरे समझ में आ चुकी होगी कि ऑप्टिकल फाइबर में होता क्या है।
नॉर्मली ऑप्टिकल फाइबर जो भी होते हैं वो बनाए ही इसीलिए जाते हैं ताकि उसमें Total Internal Reflection हो, ठीक है। इसी, इसी की वजह से यहाँ पे हमें लाइट अंदर जो भी प्रोपोगेट करती है वो कभी भी बाहर यहाँ से लीक होती नहीं नजर आती, हमें यहाँ पे ही उसका जो एंड होता है ना, एंड पॉइंट, वहीं से ही हमें बाहर निकलती नजर आती है ना, कहीं अंदर मतलब बीच में से कहीं पे यहाँ से बाहर लीक होती नहीं नजर आती, क्योंकि ये बनाया ही इसीलिए जाता है ताकि उसमें Total Internal Reflection हो। अभी ये जो बनाए जाते हैं ना वो हाई क्वालिटी वाले कंपोजिट ग्लास या क्वार्ट्ज फाइबर से बनाए जाते हैं और उसका नाम इसीलिए फाइबर है, ठीक है, फाइबर ऑप्टिक्स। अभी उसके अंदर दो टाइप के मटेरियल होते हैं, एक होता है कोर मटेरियल एंड एक होता है क्लेडिंग मटेरियल। कोर मटेरियल मतलब कि ये अंदर का जो रीजन है वो अंदर का रीजन जहां पे लाइट प्रोपोगेट करती है, वो मटेरियल जो भी होता है ना वो डेंस मटेरियल होता है। वो मटेरियल जो भी होता है वो डेंस मटेरियल, मतलब कि उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो भी होता है वो बहुत ही हायर होता है कंपेयर टू क्लेडिंग मटेरियल, ठीक है। तो आ, जो क्लेडिंग मटेरियल, आपको ये जो पतली सी जो लाइन दिख रही है ना, ये लाइन, ये जो है वो क्लेडिंग मटेरियल होता है जो इसको कवर करती है, मतलब कि जो अंदर का जो कोर मटेरियल है उसको बाहर से कवर करती है, ठीक है। तो यहाँ पे होता यह है कि जब भी यहाँ पे, क्योंकि अंदर वाला जो मटेरियल वो डेंस मीडियम है और ये जो बाहर वाला जो आपको छोटी सी पतली सी जो लाइन दिख रही है, पट्टी जैसा दिख रहा है, वो क्लेडिंग मटेरियल है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ही छोटा होता है कंपेयर टू ये अंदर वाला कोर मटेरियल। इसीलिए यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे जब भी लाइट हम यहाँ से इंपार्ट करवाते हैं और जब भी वो यहाँ पे ऊपर वाली सरफेस के साथ टकराती है तो यहाँ पे होता क्या है कि भाई दो मटेरियल है और दोनों को अलग करने वाली एक लाइन है और यहाँ पे डेंसर मीडियम में से वो लाइट रेयरर मीडियम में जाना तो चाहती है, लेकिन आप देखोगे तो आपको नोटिस हो जाएगा कि यहाँ पे इंसिडेंट एंगल जो भी बना होगा इसको इसी तरीके से इसी एंगल पे ये लाइट को इंपार्ट किया जाता है ताकि यहाँ पे जो इंसिडेंट एंगल बनेगा वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होगा, और अगर वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा है तो डेफिनेटली यहाँ पे इसका Total Internal Reflection बन जाएगा। फिर यहाँ पे जब भी वो लाइट वहां से रिफ्लेक्ट होके यहाँ पे आई, ये वाली दीवार के साथ टकराई, तो यहाँ पे भी घटना यही बनी कि यहाँ पे जो इंसिडेंट एंगल बना वो भी क्रिटिकल एंगल से ज्यादा बना। तो इसकी वजह से लाइट यहाँ से ये रेयरर मीडियम में वो क्लेडिंग मटेरियल में एंटर नहीं कर पाएगी और वहीं से वापस टोटली रिफ्लेक्ट होके आगे बढ़ेगी। फिर वापस वही कहानी, यहाँ पे Total Internal Reflection, फिर वापस रिफ्लेक्शन, Total Internal Reflection की वजह से वापस यहाँ पे incident angle is greater than critical, तो वापस यहाँ से रिफ्लेक्शन, ठीक है। तो इस तरीके से मतलब कि ये पूरी कहानी चलती रहती है और अंदर लाइट जो भी है वो प्रोपोगेट करती रहती है इसी तरीके से इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल पे वो काम करती है, मतलब कि फाइबर ऑप्टिक जो भी है वो इस प्रिंसिपल पे काम करता है, Total Internal Reflection, ठीक है, क्लियर हो। तो ये भाई यहाँ पे ये मटेरियल को ही ऐसे बनाया जाता है ताकि अंदर का मटेरियल जो भी हो वो टोटली डेंस मटेरियल हो, ठीक है। और क्लेडिंग मटेरियल जो बाहर का जो ऊपर कोटिंग जैसा दिख रहा है आपको, वो जो मटेरियल होता है वो क्लेडिंग मटेरियल, उसका डेंसिटी कम होता है, ऑप्टिकल डेंसिटी की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। और लाइट को उसी तरीके से इंपार्ट किया जाए ताकि वो यहाँ पे जो भी उसका इंसिडेंट एंगल बना है नॉर्मल के साथ, वो हमेशा क्रिटिकल एंगल से ज्यादा हो, ताकि यहाँ पे Total Internal Reflection हमें नजर आए और लाइट उसी तरीके से रिफ्लेक्ट होती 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 आगे बढ़ती जाए, ठीक है, ठीक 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 ठीक, लाइक वाइज दिस, वो आगे बढ़ती जाए, ठीक है, इंटरनली रिफ्लेक्ट होती होती। और ये लाइट को मिक्सअप करना, मतलब कि ये एक सिग्नल हो, दूसरे सिग्नल को भी आप यहाँ से सेंड कर दें, उनको ना यहाँ पे मिक्सअप करना बहुत ही आसान होता है। जस्ट आप उसकी वेवलेंथ चेंज कर दो, अपने आप लाइट चेंज हो जाएगी, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे सिग्नल को बाइफर्केट करना भी बहुत ही आसान होता है, आइडेंटिफाई करना भी बहुत आसान होता है और मिक्स करना सबसे आसान होता है, क्योंकि यहाँ पे अल्टीमेटली लाइट है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल को मिक्स करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, लेकिन ऑप्टिकल सिग्नल को मिक्स करना बहुत ही आसान होता है, क्योंकि उनको डिफरेंशिएट करना आसान है। लाइट को अगर मैं लाइट सिग्नल है तो उसको अगर डिफरेंशिएट करना है तो डेफिनेटली मैं उसकी वेवलेंथ को देखूँगा, है ना, तो वेवलेंथ से वो सारे यहाँ पे आइडेंटिफाई हो जाते हैं, इसीलिए उनको यहाँ पे मिक्सिंग करना बहुत ही आसान है। और शायद यही कारण होता है, यही रीजन होता है कि ज्यादातर इंटरनेट ऑफ थिंग्स के लिए ऑप्टिकल फाइबर यूज होता है, ठीक है। तो फंक्शन बहुत ही सिंपल है। When a signal in, uh, in the form of light is directed at one end of the fiber at a suitable angle, it undergoes repeated total internal reflections along the length of the fiber and finally comes out at the other end, ठीक है। तो ये होता है ऑप्टिकल फाइबर का फंक्शन, ठीक है। Optical fibers are fabricated such that light reflected at one side of inner surface strikes the other at, uh, at an angle larger than the critical angle. जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे इसी तरीके से एंगल को सेट किया जाता है, मतलब इसी तरीके से इसको अंदर दाखिल करवाया जाता है ताकि जब भी वो रिफ्लेक्ट होके Total Reflection होके सामने वाली दीवार के साथ टकराए, तब भी जो क्रिटिकल एंगल बने, सॉरी, तब, तब भी जो इंसिडेंट एंगल बनेगा वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा ही होगा, ताकि वापस यहाँ पे Total Internal Reflection हो। वापिस यहाँ पे जो भी इंसिडेंट एंगल बनेगा वो टोटल, अ, क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होगा, ताकि वापस यहाँ पे Total Reflection हो, ठीक है। तो इसी तरीके से जो एंगल बनते जाएँगे वो सारे ना क्रिटिकल एंगल से ज्यादा ही मिलेंगे, ताकि यहाँ पे Total Internal Reflection मिले। Even if the fibre is bent, light can easily travel along its length. मतलब कि अगर फाइबर को बेंड भी कर दिया जाए तो भी यहाँ पे Total Internal Reflection आपको नजर आएगा, मतलब कि लाइट यहाँ पे रिफ्लेक्ट होती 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 आगे बढ़ेगी। ऐसा नहीं होगा कि भाई वहाँ पे बेंड किया तो वहाँ से एंगल चेंज हो जाएगा, नहीं नहीं नहीं, इसी तरीके से इसको मतलब कि इंपार्ट किया जाता है, मतलब फर्स्ट टाइम उसको अंदर दाखिल करवा जाए ताकि बेंड भी कर दिया जाए अगर फाइबर को तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। And thus an optical fiber can be used to act as an optical pipe, ठीक है, इसीलिए हम इसको ऑप्टिकल पाइप की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है।
The device which converts one form of energy in another form is called the transducer. Optical fibers are extensively used for transmitting and receiving electrical signal which are converted to the light by suitable transducers. जैसे मैंने बताया कि आपके घर में अगर इंटरनेट सर्विस है तो हमारा राउटर जो भी है वो कौन सी लैंग्वेज समझता है, हमारा राउटर जो भी है वो इलेक्ट्रिकल लैंग्वेज समझता है। और क्योंकि अगर मैं ऑप्टिकल फाइबर यूज करता हूँ उस सिग्नल को आ, आपका जो सर्विस प्रोवाइडर है उसके सर्वर तक पहुँचाने के लिए, तो डेफिनेटली वहाँ पे मुझे वो जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा इन दी ऑप्टिकल वन, ठीक है। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे एक डिवाइस ऐसा चाहिए कि जो मुझे यहाँ पे कन्वर्जन करके दे, और जो मेरे सर्विस प्रोवाइडर के सर्वर से जो भी चीज़ आती है, जो भी सिग्नल आते हैं, क्योंकि वो थ्रू फाइबर वाया फाइबर आएँगे तो वो भी ऑप्टिकल फॉर्म में होंगे, लेकिन मेरे राउटर को तो सिर्फ इलेक्ट्रिकल सिग्नल ही समझ में आएगा, तो उसके लिए भी वहाँ पे हमें एक कन्वर्टर चाहिए कि जो हमारे ऑप्टिकल सिग्नल को वापस इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट कर दे, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे ट्रांसड्यूसर यूज होते हैं, जिसको मैंने स्प्लिटर बोला था, है ना, कि वो एक छोटा सा एक डब्बा लगाए होंगे कि जिसके द्वारा वहाँ पे optical is converted into the electrical and electrical is converted into the optical one, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो जैसे मैंने बताया आपको लैंप, नाइट लैंप बहुत फेमस हुआ था जब आया था तब, decorative lamp with fine plastic fibres with their free ends forming a fountain like structure, the other end of the fibre is fixed over an electrical lamp, ठीक है। तो when the lamp is switch on, the light travels from the bottom of each fibre and appears at the tip of its free end as a dot of light, and the fibre is such decorative lamps are optical fibres. तो वहाँ पे भी जो वहाँ पे डेकोरेटिव लैंप्स ऐसे आते थे तो उसमें जो फाइबर यूज होते थे वो भी ऑप्टिकल फाइबर ही होते जो नीचे से लाइट को ऐसे टिप के ऊपर, ये एंड के टिप के ऊपर एक डॉट बनाते थे लाइट का, और बहुत ही अच्छा महसूस होता था, मतलब कि बहुत ही फीलिंग जो उसकी होती थी जो वो अलग ही आती थी, मतलब कि, ठीक है। तो The main requirement in fabricating the optical fiber is that there should be a very little absorption of the light as it travels for a long distance inside them. This has been achieved by the purification and special preparation of materials such as quartz. In silica glass fiber, it is possible to transmit more than 95% of the light over a fiber length of 1 kilometer. मतलब कि आसान भाषा में बोलूँ तो ऑप्टिकल फाइबर में लॉस जो भी होता है ना वो बहुत ही कम होता है, बहुत ही कम होता है। इसीलिए ज्यादातर सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए, टू बी स्पेसिफिक बोलूँ तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स के लिए ज्यादातर सिग्नल ट्रांसमिट करने के लिए हम ऑप्टिकल फाइबर को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ? So this is all about optical fibre. जो भी यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर भी यहाँ पे Total Internal Reflection की फिनोमिना के ऊपर काम करता है, ठीक है। तो बस यहीं पे हमारा आज का lecture एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। Till that enjoy your day, bye.